Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट सिलेबस को लेकर एक न्यूज़ सोशल मीडिया पर तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें यह कहा जा रहा है कि आने वाले समय में नीट सिलेबस में बदलाव हो सकता है। शायद ये न्यूज़ आपने पढ़ सुन ली होगी। जागरण न्यूज़ पेपर के रिपोर्ट के मुताबिक एनटीए और हेल्थ मिनिस्ट्री के बीच इस विषय पर चर्चा चल रही है कि आने वाले समय में नीट में फिजिक्स को सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए रखा जाए और नीट में केमिस्ट्री और बायोलॉजी को प्रेफरेंस दिया जाए। तो ये नीट एस्पिरेंट को इससे फ़ायदा तो होगा ही, लेकिन ये कब से लागू हो सकता है, लागू होगा या नहीं, अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है। इससे उन स्टूडेंट को फ़ायदा होगा जिनकी फिजिक्स वीक होती है और बायोकेम स्ट्रॉन्ग होता है, और इन स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा होती है। लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनकी फिजिक्स केमिस्ट्री स्ट्रॉन्ग होती है और बायो वीक होती है, तो ऐसे स्टूडेंट को इससे नुकसान हो सकता है, क्योंकि अभी जिस तरह का एनटीए पेपर तैयार कर रहा है उसमें बायोकेम में स्टूडेंट के मार्क्स ज़्यादा अंतर नहीं होता है उसमें, लेकिन फिजिक्स में अंतर होता है और एक तरह से माने तो फिजिक्स ही सिलेक्शन का आधार बन जाती है। इससे ड्रॉपर स्टूडेंट को काफ़ी फ़ायदा होगा। और हमने पहले भी देखा है कि जब सीबीएसई नीट का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाती थी तब फ्रेशर बच्चों को काफ़ी फ्रेशर बच्चों के काफ़ी सिलेक्शन होते थे। जब से एनटीए ने नीट एग्ज़ाम को टेक ओवर किया है, ड्रॉपर स्टूडेंट को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। इस बात को तो हम सब जानते हैं, मगर अभी काफ़ी सारे बच्चों को ये जानने की जिज्ञासा है कि न्यू सिलेबस कब तक लागू हो सकता है, क्योंकि न्यूज़ आने के बाद काफ़ी स्टूडेंट ये भी सोच रहे हैं कि ड्रॉप करके वो बायोकेम में तो अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि अगर ये 22 के लिए चेंजिंग होता है तो इसकी चेंजिंग के बारे में हमें नीट 22 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में ये देखने को मिलेगा कि ये चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, जो जनवरी 22 या फरवरी 22 में जारी हो सकती है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि ये 22 से लागू होगा ही, नहीं भी हो सकता है। तो आप अपने प्रिपरेशन अपने पहले के हिसाब से ही करते रहें, इसके बारे में ज़्यादा कयास न लगाएं। तो इसके बारे में जैसे ही कोई चेंज होगा, इंफॉर्मेशन बुलेटिन से जै-, पहले जैसे ही कोई चेंजिंग होगी, अपडेट मिलेगी कि इसके विषय में क्या निर्णय हुआ है, तो हम आपको इस विषय में, अ, वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर देंगे। और इसके बारे में जैसे जैसे कोई अपडेट मिलेगी वो भी आपको टाइम टू टाइम इन्फॉर्म कर दी जाएगी। तो एक ये छोटी सी जानकारी थी, बच्चों के काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे इस विषय पर कि क्या ये कब लागू हो सकता है। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।